Hello everyone, welcome to Swa Education. तो ये हमारी क्लास नंबर फाइव है फॉर FSSAI स्पेशल MCQs को लेकर के। इसके पहले ऑलरेडी हम फोर क्लासेस डिस्कस कर चुके हैं, तो I hope आपको वो क्लास समझ में आई होंगी। लास्ट वाली क्लास में हमने आपको एक क्वेश्चन दिया था, वो भी हम इसमें सबसे पहले उसी को डिस्कस कर लेंगे। और अभी तक चार क्लासेस अटेंड करके आपको लगा होगा कि आपने FSSAI के बारे में कुछ जाना, कुछ समझा, कुछ सीखा, ठीक है। तो इसी तरीके से आगे भी हम चलते रहेंगे। कोशिश ये रहेगी कि किसी भी क्वेश्चन को, चाहे वो प्रीवियस ईयर में आया हो या फिर उससे क्वेश्चंस जो बन सकते हैं, चाहे वो फूड सेफ्टी ऑफिसर एग्जाम में पूछे गए हों, चाहे वो असिस्टेंट में पूछे गए हों, बट अगर वो FSSAI से रिलेटेड है, यानी कि FSSAI जो भी एग्जाम्स कराता है उन एग्जाम में अगर FSSAI से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया है तो उसको हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा नए क्वेश्चंस भी हैं सारे के सारे, लगभग कुछ क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर हैं, बाकी लगभग नए क्वेश्चंस हैं जो यहाँ पर बनाए गए हैं, ठीक है। तो लास्ट क्लास में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि जो इन्फोलनेट है have a network of labs connected to a centralised system that is known as. तो इन्फोलनेट के बारे में आपने पढ़ा था, क्या होता है ये हमारा इंडियन फूड सेफ्टी का एक नेटवर्क है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, Indian food safety laboratory network वगैरह बोलते हैं। तो यहाँ पर इसको लेकर के ये पूछा गया था कि आपसे इनमें से यहाँ पर एक सेंट्रलाइज सिस्टम की तरह कौन काम करता है, एलएमएस काम करता है या फिर एफएलआरएस या फिर फॉस्कोरिस या फिर नन ऑफ the above. कई सारे एक दो ऑप्शंस जो थे उनमें फॉस्कोरिस भी था, एक दो ऑप्शंस में एफएलआरसी भी, एफएलआरएस भी था और कुछ का जो था एलएमएस था। देखो यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन को पढ़ते हो तो वो लैब्स के बारे में पूछ रहा है, यानी कि लेबोरेटरी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो सबसे पहले जो है कि एल फॉर यहाँ पर क्या है, एक तरीके से लैब है, मैनेजमेंट सिस्टम है। तो अगर आपको फुल फॉर्म पता होगा तो आप इसके साथ ही जाओगे। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए जो था वो करेक्ट था। एफएलआरएस नहीं हो सकता है क्योंकि वहां पर फूड की लाइसेंसिंग और रजिस्ट्रेशन को लेकर के बात कर रहे हैं, हम वहां पर लैब के नेटवर्क के लेकर के बात नहीं कर रहे हैं। फॉस्कोरिस भी नहीं हो सकता है क्योंकि यहाँ पर भी हम क्या करते हैं, फॉस्कोरिस भी एक तरीके से फूड सेफ्टी कंप्लायंस जो सिस्टम है through regular inspection and sampling है, तो वहां पर भी कहीं लैब या फिर लैब मैनेजमेंट का नाम नहीं आ रहा है, तो वो नहीं होगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए जो था वो करेक्ट था। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। तो यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा सा और अगर आप जान लो, क्योंकि हो सकता है ये क्वेश्चन नहीं आया बट इससे रिलेटेड चीज़ें आती हैं। ध्यान रहे कि अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं, चीज़ें आपको पता होती हैं किसका क्या काम होता है, तो एग्जैक्टली वही क्वेश्चन नहीं आता है, बट उससे रिलेटेड अगर क्वेश्चन आता है तो आप इजीली कर पाते हो। बट एक जो पढ़ने का तरीका होता है, जस्ट क्वेश्चन पढ़ लिया इसका ये इसका ये, उससे कभी भी क्वेश्चंस को नहीं कर पाओगे। और FSSAI एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, उसको मतलब आप ऐसे नहीं चैलेंज कर सकते हो कि जस्ट हमने कुछ पढ़ लिया और हम सारे क्वेश्चंस कर लेंगे। इस बात की गलतफहमी मत रखना अपने आप में, क्योंकि वहाँ पर क्वेश्चंस बहुत अच्छे से वो डिज़ाइन करते हैं।
तो इन्फोलनेट के बारे में जैसे पढ़ा था, will have a network of lab connected to a centralise system called lab management system. यहाँ पर इंडिया में जितनी भी लेबोरेटरी है उससे रिलेटेड जो भी सिस्टम है उसको एक कनेक्ट किया गया है जिससे हम उसको सेंट्रलाइज कर सके। सेंट्रलाइज करने का मतलब ये है कि सारा का सारा डेटा एक प्लेस पे अवेलेबल हो जिससे उसको एक्सेस करना आसान हो। Based on the information collected all national labs, ठीक है, जो भी नेशनल लैब्स हैं, can be further categorise based on regulatory purpose, जैसे कि अवेलेबिलिटी ऑफ टेस्टिंग फैसिलिटी, ठीक है, ownership of laboratory, basics of accreditation या फिर अप्रूवल जिसको बोलते हैं। एक्रीडिटेशन कौन प्रोवाइड करता है लेबोरेटरी को लेकर के, जिसको हम क्या बोलते हैं, एनएबीएल बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद में आता है जियोग्राफिकल लोकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर कैटेगराइज किया गया है, यानी कि पर्टिकुलर लैब किस रीजन में है, साउथ में है, नॉर्थ में है या फिर किस स्टेट में है। गवर्नमेंट सपोर्ट वहाँ का डिपेंड करता है कि वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट है वो उसका कैसा क्या सपोर्ट है वहाँ पर। Mobile labs and more, mobile labs जो फूड सेफ्टी वैन वगैरह होती हैं उनको लेकर के, जैसे कि देखा होगा कि बहुत सारी वैन होती हैं FSSAI की, उसके अंदर पूरा का पूरा एक पूरा सिस्टम बना होता है कि वो जाते हैं जगह जगह पर, वहाँ से सैंपल कलेक्ट करते हैं, वहीं पर वो टेस्टिंग कर लेते हैं। स्पेशली वाटर वगैरह की टेस्टिंग उसमें ज़्यादा होती है। तो बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं। अगर हम बात करते हैं कि अगर हम हिल्स रीजन पे जाते हैं, हिमाचल प्रदेश वगैरह हो गया, या फिर इन सब जगह पे लेबोरेटरी सेटअप करना इतना आसान नहीं होता है हर जगह पे। दिल्ली जैसे रीजन में तो आसान है, आराम से चीज़ें अवेलेबल हो जाती हैं, बट बहुत सारे ऐसे रीज़न हैं जहाँ पर ये पॉसिबल नहीं है। बिहार के ऐसे रीज़न है, कुछ झारखंड वगैरह है जहाँ पर लेबोरेटरी का नेटवर्क इतना अच्छा नहीं है। तो मोबाइल लैब का कॉन्सेप्ट इसी वजह से लाया गया जिससे वहां पर तो इन सारी चीज़ों को प्रॉपर तरीके से सेंट्रलाइज करना, ये क्या काम है, लैब मैनेजमेंट सिस्टम का काम है। The LMS will act as a backbone of the network. तो एलएमएस क्या करता है, बैकबोन ऑफ द नेटवर्क काम करता है। कहते हैं ना कि बैकएंड जब तक मजबूत होगा, बैकबोन जब तक मजबूत नहीं होगी, तब तक पूरा का पूरा सिस्टम कैसे काम करेगा। तो एलएमएस यहाँ पर इसी तरीके से काम करता है, जिसको हम लैब मैनेजमेंट सिस्टम बोलते हैं, which will also be integrated to other FSSAI core IT system such as, जैसे कि अब इसके साथ साथ लैब मैनेजमेंट सिस्टम है वो एफएलआरएस के साथ में भी कनेक्टेड है। जैसे कि जैसे कि एफएलआरएस तो पहले होता था, बट अभी क्या है, जैसे कि फोस्टैक वगैरह हो गया उसके साथ में कनेक्टेड है, और साथ ही साथ आप देखोगे कि फॉस्कॉस हो गया उसके साथ कनेक्टेड है, क्योंकि एफएलआरएस तो अभी खत्म हो गया। उसके साथ में आपने एफआईसीएस का नाम सुना होगा, एफआईसीएस का नाम सुना होगा, हमने क्लास में डिटेल में दो या क्लासेस में पढ़ा है। फूड इंपोर्ट क्लियरेंस सिस्टम क्या होता है, उससे पूरी तरीके से कनेक्टेड है। क्विक एक्सेस है, ठीक है, उसके बाद में फोस्टैक है, सर्विलांस सिस्टम है, एटसेट्रा। तो इससे क्या हुआ कि सारी की सारी चीज़ों को एक जगह पर ला करके जब रख दिया जाता है तो काम करने में बहुत आसानी हो जाती है और डेटा अवेलेबल होता है तो उसके अकॉर्डिंग किसी भी तरीके से कुछ एक्शन लेना बहुत आसान हो जाता है।
Following would be the major benefit of the system. अब ये जो सिस्टम है, एलएमएस है, ठीक है, लैब मैनेजमेंट सिस्टम है, इसका यहाँ पर क्या बेनिफिट है, इसके कुछ मेजर बेनिफिट क्या है, तो आपसे ऑप्शंस में डाल करके कह सकता है कि इसमें से मेजर बेनिफिट क्या है या फिर इसमें से मेजर बेनिफिट कौन सा नहीं है। तो सबसे पहला तो ये ये है कि uniform parameter testing based on product. अब क्या होता है कि जैसे कि फूड की टेस्टिंग करनी है, सपोज दैट कि हम कहीं से कोई मिल्क का सैंपल या फिर मिल्क से बना हुआ कोई प्रोडक्ट सैंपल हम कलेक्ट करते हैं। हम सपोज दैट कि एक सैंपल केरला से कनेक्ट करते हैं, कलेक्ट करते हैं, एक हम दिल्ली से उठाते हैं, एक अरुणाचल प्रदेश से उठाते हैं, तो बहुत डिस्टेंस है, आपस में एक रिलेशन नहीं है। तो क्या होगा कि वहां पर हो सकता है कि हम डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स का यूज करें टेस्टिंग करने के लिए। बट क्या होता है कि अगर हमारे पास में यूनिफॉर्म पैरामीटर होगा तो जो टेस्टिंग के रिजल्ट होंगे वो भी यूनिफॉर्म आएंगे, ठीक है। तो इससे ये यहाँ पर एक मेजर बेनिफिट मिल जाता है जिससे कि सारा का सारा डेटा एक से कनेक्टेड रहता है। बेटर सर्विलांस, यानी कि बेटर तरीके से हम चीज़ों पे निगरानी रख सकते हैं। उसके बाद में इन रीचिंग स्टैंडर्ड्स, यानी कि प्रॉपर तरीके से स्टैंडर्ड्स, यानी कि इन रीचिंग बहुत बेटर वे में स्टैंडर्ड्स का यूज कर सकते हैं। एमआईएस रिपोर्टिंग, जो रिपोर्टिंग वगैरह होती है उसको, क्योंकि जब तक जब डेटा एक जगह सेंट्रलाइज है तो रिपोर्टिंग काफ़ी आसान हो जाती है, सैंपल को ट्रेस करना आसान हो जाता है और सेंट्रलाइज डेटा तो हो ही जाता है क्योंकि डेटा एक जगह पे अवेलेबल हो जाता है। तो इन्फोलनेट इसी वजह से इतना इंपॉर्टेंट है, जिसको इंडियन फूड लेबोरेटरी नेटवर्क बोलते हैं, और इसी का एक तरीके से सिस्टम है जिसको हम एलएमएस बोलते हैं। तो एक दूसरे से रिलेटेड है इन्फोलनेट और एलएमएस, ठीक है। आई होप आपको पीछे वाले क्वेश्चन को लेकर के अभी कोई डाउट नहीं होगा। बहुत सारी चीज़ें हमने इसी वजह से डिस्कस करी, वहां पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस बनना चाहेंगे तो बन जाएंगे। क्वेश्चन नंबर वन आज की क्लास का हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following logo is for the non vegetarian food. तो FSSAI इंडिया में एक सिंगल रेफरेंस पॉइंट है, ठीक है, फूड की सेफ्टी का दायित्व बनता है FSSAI का। तो उसने यहाँ पर कई सारे लोगो बना रखे हैं जिससे जो भी लोग फूड को परचेज कर रहे हैं वो आसानी से उसको देख लें। और हालांकि वो पढ़े लिखे नहीं हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं वेजिटेरियन है, नॉन वेजिटेरियन है, बट वो पढ़े लिखे नहीं है, वो नहीं पढ़ पाते हैं क्या लिखा, बट लोगो तो पहचान सकते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, ये ए है आपके सामने जो एकदम रेड सर्कल है, यहाँ पर आप देखोगे ट्रायंगल बना हुआ है, उसके बाद में आप देखोगे कि यहाँ पर एक शेप दिया गया, अब यहाँ पर नन ऑफ द अबव। तो इसमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो है नॉन वेजिटेरियन फूड का लोगो है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है हमारा वो यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो थोड़ा लोगो के बारे में समझ लो, ठीक है। FSSAI के कुछ इंपॉर्टेंट लोगो हैं बेसिकली।
मेनली जो FSSAI का है वो तो ये दो है, ठीक है। सबसे पहला लोगो जो है ये वेजिटेरियन के लिए है, ठीक है, ये वेज के लिए है, ग्रीन लोगो है। दूसरा जो हमारा है वो नॉन वेज के लिए है, ठीक है, नॉन वेज के लिए है। एक हमारा वेज के लिए है, दूसरा हमारा नॉन वेज के लिए। तीसरा जो लोगो है वो वीगन फूड के लिए। वीगन फूड का मतलब यहाँ पर ये है कि यहाँ पर पूरी तरीके से वेजिटेबल्स से बनी हुई चीज़ें होंगी। जैसे हम मिल्क को क्या बोलते हैं, मिल्क को हम वेजिटे वेजिटेरियन में काउंट करते हैं, ठीक है, मिल्क से बनी चीज़ें वेजिटेरियन में आती हैं। बट वीगन में हम क्या करते हैं, वीगन में टोटली टोटली हम यहाँ पर डिपेंड होते हैं क्या, ग्रीन वेजिटेबल्स पे, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो मिल्क होता है या फिर मिल्क से बनने वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं या फिर मिल्क होते हैं, किसी को भी यहाँ पर इंक्लूड नहीं करते हैं, हम टोटली डिपेंड्स होते हैं प्लांट सोर्स पे। तो उसको हम क्या बोलते हैं, वीगन बोलते हैं। वीगन को लेकर के एक detail video Swa Education YouTube channel पे पड़ा है, उसको आप देख सकते हो। एक ये लोगो है जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम रदुरा बोलते हैं, ठीक है। इसका क्या काम होता है, बहुत सारे फूड ऐसे होते हैं मार्केट में जिनको इरेडिएट करके सेल किया जाता है। इरेडिएट का मतलब ये है कि उनको रेडिएशन का एक्सपोजर दिया जाता है। उनको जब रेडिएशन का एक्सपोजर किस वजह से दिया जाता है, उनकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाया जा सके, ठीक है, उनकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाया जा सके और उसके अंदर एक तरीके से जो भी चीज़ें, जो भी हम वहाँ पर फ्लेवर वगैरह होता है उसको मेंटेन कर सकें, यानी कि पूरी तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको किल कर सकें या तो फिर हम उनकी ग्रोथ को रोक सकें। तो इस वजह से हम क्या करते हैं, उनको रेडिएशन प्रोवाइड करते हैं, आयोनाइजिंग रेडिएशन का यूज़ करते हैं। तो आयोनाइजिंग रेडिएशन का यूज़ करते हैं स्पेशली हम जैसे गामा रेज वगैरह का हम वहाँ पर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर जब हम करते हैं, जब हम आयोनाइजिंग रेडिएशन का यूज़ हम यहाँ पर करते हैं, तो यहाँ पर जितने भी फूड बिजनेस ऑपरेटर्स होते हैं उनको अपने फूड की लेबलिंग जब करते हैं तो उनको ये लोगो लगाना होता है, तो जिससे आपको ये ग्रीन कलर का जो लोगो दिखेगा इससे आपको ये पता चल जाएगा कि ये जो फूड है ये इरेडिएशन के प्रोसेस से होकर के गुजरा है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। पहला वेज लोगो है, नॉन वेज लोगो है, और ये हमारा वीगन फूड लोगो है, और ये हमारा रदुरा लोगो है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इरेडिएशन का यूज करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, अब अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, दूसरा क्वेश्चन हमारा सामने क्या है, दूसरा क्वेश्चन है role of digital Mitra. Digital Mitra के बारे में पूछ रहा है। अगर आपने फूड सेफ्टी मित्रा के बारे में पढ़ा है तो आप यहाँ पर इसको कर पाओगे। यहाँ पर पूछा गया पूछा गया है कि रोल ऑफ डिजिटल मित्रा क्या है। ऑप्शन नंबर ए है टू असिस्ट एफबीओ यानी कि food business operator in their compliances on online portal of FSSAI. Option number two है to retain FBOs regarding the food safety act regulations and implementation. Option number C है to do hygiene rating of FBOs या फिर नन ऑफ द अबव. तो यहाँ पर अगर आपने पढ़ा होगा तो बेसिकली जब फूड सेफ्टी मित्रा हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर जैसे हाइजीन मित्रा है वैसे डिजिटल मित्रा है। तो डिजिटल मित्रा का रोल क्या होता है, तो यहाँ पर देखो डिजिटल मित्रा नाम से आपको पता चल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है।
वो हमारा यहाँ पर करेक्ट बैठता है, क्योंकि यहाँ पर डिजिटल मित्रा सारा ऑनलाइन पोर्टल का जो काम होता है FSSAI का वो करता है, और यहाँ पर उसके जो भी कंप्लायंस होते हैं उसको लेकर के ये हेल्प करता है। कंप्लायंस का मतलब टाइम टू टाइम जो भी यहाँ पर चीज़ें होती हैं फूड बिजनेस ऑपरेटर को फॉलो करनी होती हैं, जैसे डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस होता है, बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जिनको इंप्लीमेंट करना होता है, ये सब किस में आता है, कंप्लायंस में आता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं role and function of the digital Mitra और क्या-क्या होते हैं, तो सबसे पहला ये है कि filling of the new application for the licence and registration, तो वो एप्लीकेशन को भी फिलअप करता है। Further online correspondence regarding queries raise by the authority, अगर अथॉरिटी यानी कि FSSAI कोई क्वेरी रेज करता है कि आपके एप्लीकेशन में ये चीज़ की कमी है, आप इसको सेंड करो, या फिर आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट होता है, एक्सेप्ट होता है, जो भी बीच में चीज़ें होती हैं उसको लेकर के ये रिस्पॉन्ड कर सकता है। Filling up application for the modification of the licence and registration, licence और रजिस्ट्रेशन में कोई मॉडिफिकेशन वगैरह अगर करना होता है तो वहां पर ये कर सकता है। Filling of the annual return of the declarations, जो एनुअल रिटर्न्स वगैरह फाइल करना होता है, ठीक है, वो यहाँ पर कर सकता है। Filling applications for the approval of the product label and advertisement को लेकर के जो क्लेम्स वगैरह को लेकर के काम कर सकता है। Filling appeal for the revocation of the suspended licence and registration, तो क्या होता है लाइसेंस जो है वो सस्पेंड कर दिया जाता है कुछ टाइम के लिए, तो उसके बाद में भी वो दोबारा से जैसे कि वहां पर अप्लाई करना है, अपील करना है, तो वो कर, कर सकता है। तो किसी भी फूड बिजनेस ऑपरेटर का अगर लाइसेंस जो है वो रजिस्ट्रेशन जो है अगर वो कैंसिल हो जाता है तो वो after three month, after three month क्या कर सकता है, दोबारा से उसके लिए अप्लाई कर सकता है, तो वहां पर उसको अपील करनी होती है, ठीक है। तो उसके बाद में बस वही छोटी सी इन्फॉर्मेशन कि अगर आप प्रॉपर मैनर में पढ़ रहे हो, सारी चीज़ें कर रहे हो, आपके पास में समय कम है, आप चाहते हो कि आपको एक जगह पे क्लासेस मिल जाए, आप दिन में तीन क्लासेस चार क्लासेस देख करके अपना सिलेबस जल्दी से कवर कर सक, कर सको, तो उसके लिए यहाँ पर आपको FSSAI का एक वीडियो कोर्स मिल जाएगा जिसमें हमने डिटेल में सारी चीज़ें, video lecture, class notes, e books, test series और इसके साथ ही साथ ये पीसी पर भी अवेलेबल है, सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। FSSAI साथ में कंप्यूटर दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगी। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, किसी भी तरीके का डाउट होता है तो आप यहाँ पर मैसेज कर सकते हो। साथ ही साथ W W dot Swa education dot com पे आप विजिट करोगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर मिल जाएगी। कम बैक करते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे सामने क्या है? क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे सामने ये है कि when was the food safety index release for first time, ठीक है। तो फूड सेफ्टी इंडेक्स का क्वेश्चन है ये, फूड सेफ्टी इंडेक्स का क्वेश्चन है और यहाँ पर आपसे ये पूछ रहा है कि पहला फूड सेफ्टी इंडेक्स जो है वो कब रिलीज हुआ था, ईयर 2021 एंड 22, ठीक है, ईयर 2022-21, ईयर 2018-19 या फिर यहाँ पर 2017-18 में पहला यहाँ पर फूड सेफ्टी इंडेक्स रिलीज हुआ था।
तो आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखो करेक्ट ऑप्शन अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। 2018-19 वाला जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें पहली बार यहाँ पर फूड सेफ्टी इंडेक्स जो है वो रिलीज किया गया था। यानी कि फूड सेफ्टी इंडेक्स अगर 18-19 में दिया गया है, रिलीज किया गया है, तो यहाँ पर अगर हम देखें जैसे ये 18-19 है तो इसके पीछे वाला जो साल होगा उसका पूरा ऑब्जर्वेशन किया जाता है, उसके बेसिस पे यहाँ पर रिलीज किया जाता है। तो पहला कब रिलीज किया गया था? 2018 और 19 में यहाँ पर रिलीज किया गया था, ठीक है। देखो होता क्या है कि अगर हम यहाँ पर चीज़ों को समझें तो सबसे पहले तो ये ये जो फर्स्ट आपको याद रखना है, first food safety index for the year of किस में आया था, 18-19 में आया था, was announced on the first ever world food safety day. तो वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे होता है वो कब होता है? वो होता है 7 जून को। तो 7 जून को हर साल हम वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाते हैं। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे यानी कि सारी सारी कंट्रीज मनाती हैं यहाँ पर। और इसके साथ ही साथ ये 7 जून को होता है, ये आप बात आपको ध्यान रखनी चाहिए। इस साल 2023 में भी हमने सेलिब्रेट किया था वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे और 7 जून को होता है। तो यहाँ पर ये फर्स्ट टाइम इंडेक्स कब रिलीज किया गया था? फर्स्ट टाइम इंडेक्स रिलीज किया गया था हमारा 2018-19 में। तो फूड सेफ्टी इंडेक्स को लेकर के एक रैंकिंग हमारी कंट्री में निकलती है जिसको हम state food safety index ranking बोलते हैं। उसमें होता क्या है, बहुत डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं। अब यहाँ पर इनको हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। कैसे डिवाइड करते हैं? सबसे पहले हमारी कंट्री में कुछ लार्ज स्टेट हैं जिनकी पॉपुलेशंस काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। कुछ स्टेट्स हमारे यहाँ पर ऐसे हैं जो काफ़ी छोटे स्टेट्स हैं, जैसे गोवा हो गया, दमन एंड दीव हो गया। उसके अलावा कुछ हमारे यहाँ पर यूनियन टेरिटरी हैं, जैसे दिल्ली हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, चंडीगढ़ हो गया। ये सब क्या है, ये हमारे यूनियन टेरिटरी हैं। तो तीन कैटेगरी में डिवाइड करके हम रैंकिंग निकालते हैं और उसमें जो टॉप पे होता है, सेकंड पे होता है, थर्ड पे होता है, मेजर थ्री रैंकिंग हम यहाँ पर शो करते हैं। बाकी अदर जो रैंकिंग होती है उसको हम यहाँ पर ध्यान नहीं रखते हैं इतना ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस बात को ध्यान रखना है कि जो स्टेट होते हैं वो स्टेट्स के अंदर में एक कॉम्पिटिटिव चेंज लाने का एक बिहेवियर आए, जिससे क्या हो कि एक पॉजिटिव चेंज भी आए और एक कॉम्पिटिटिव चेंज भी आए। अब एक स्टेट आगे जाता है तो दूसरा स्टेट देखता है कि वो क्यों नहीं आगे जा रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, एक तरीके का ये कॉम्पिटिटिव है बट पॉजिटिव चेंज है कि लोग यहाँ पर अगर एक दूसरे से कॉम्पिटिट करके एक स्टेट दूसरे स्टेट से आगे बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं हमें इसका बेनिफिट मिल रहा है। है तो सब पूरा इंडिया का पार्ट ही, लेकिन ये एक पॉजिटिव चेंज है, तो इससे बहुत बेटर यहाँ पर चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। तो कई सारे स्टेट हैं जो अच्छा परफॉर्म करते हैं और उनके बारे में भी हम आगे देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे सामने आता है कि how many states food safety indexes have been released by the FSSAI so far. तो आज हम 2023 में बात करते हैं, लगभग एंड होने वाला है। तो इस साल तक, आज तक अगर हम बात करें तो कितने स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स अभी तक रिलीज किए जा चुके हैं।
चार किए गए हैं या तीन किए गए हैं या पांच किए गए हैं या छः किए गए हैं, ठीक है। तो अगर आप फर्स्ट वाला आपको याद है उसके अकॉर्डिंग आप थोड़ा बहुत कैलकुलेट करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। तो अभी तक टोटल फाइव यहाँ पर फूड सेफ्टी इंडेक्स जो है वो रिलीज किए जा चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पहला आपको मैंने बताया कब किया गया था, और उसके बाद में यहाँ पर अभी जो रिसेंटली जो हुआ है वो हमारा 2023 में फिफ्थ हुआ है, fifth state food safety index जो है रिलीज किया गया है, वो भी सात जून को रिलीज किया जाता है। तो सबका सब जो भी रिलीज होता है वो सात जून को रिलीज होता है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर आपको क्या समझना है, फिर आपके सामने एक और क्वेश्चन आता है इन 2023, यानी कि इस साल जो हमारा स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स निकाला गया था उसमें रैंकिंग को लेकर के क्वेश्चन है कि among the larger state which state has secured the first position first position in food safety index ranking. तो इस साल 2023 में किसने पहली रैंकिंग हासिल करी है? तो मैंने जैसे आपको बताया कि यहाँ पर हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक तो लार्ज स्टेट होते हैं, दूसरे जो हमारे होते हैं वो हमारे कौन से होते हैं, दूसरे हमारे होते हैं स्मॉल स्टेट होते हैं, तीसरे जो हमारे होते हैं वो हम यूनियन टेरिटरी को उस कैटेगरी में डालते हैं, ठीक है। तो हमारे सामने ऑप्शंस दिए गए हैं गुजरात, और हमारे सामने सेकंड ऑप्शन है केरला, हमारे सामने थर्ड ऑप्शन है तमिलनाडु, एंड हमारे सामने लास्ट ऑप्शन है कर्नाटका। तो इनमें से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन जो है वो आपके सामने यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देख पाओगे तो केरला जो है वो यहाँ पर टॉप करता है 2023 में, तो केरला यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उसके बाद में कुछ और डेटा है जो आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर सकते हो अगर आप कॉपी पेन लेके पढ़ रहे हो, अदरवाइज आप स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है कि एक्सप्लेनेशन में कि Kerala has topped the food safety index 2022-23, ठीक है। तो केरला ने यहाँ पर टॉप किया है किसमें, फूड सेफ्टी इंडेक्स में 2022 और 23 में, रिप्लेसिंग तमिलनाडु, ठीक है। तमिलनाडु को रिप्लेस किया है। यहाँ पर क्या किया है, तमिलनाडु को रिप्लेस किया है, यानी कि पिछली बार क्या था, तमिलनाडु था फर्स्ट रैंक पे, बट इस बार केरला है। अब यहाँ पर जो मैं आपको बता रहा हूँ इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो या फिर आप यहाँ पर समझ लो, ठीक है। पहला जो यहाँ पर ओवरऑल स्टेट रैंकिंग दी गई है लार्जर स्टेट में, उसमें देखो केरला ने टॉप किया है, पंजाब यहाँ पर सेकेंड रैंकिंग पे है, फिर आप देखोगे कि यहाँ पर थर्ड रैंक पे तमिलनाडु है, ठीक है। फिर अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि स्मॉल स्टेट रैंकिंग में जो स्मॉल स्टेट है वहां पर फर्स्ट पोजीशन पे गोवा है, सेकंड पे यहाँ पर मणिपुर है, थर्ड में यहाँ पर कौन है, सिक्किम है। फिर अगर हम यहीं पर यूनियन टेरिटरी की बात करते हैं तो यहाँ पर Jammu and Kashmir first position पे है, दिल्ली सेकंड पे है, चंडीगढ़ यहाँ पर थर्ड रैंक पे है, ठीक है। तो आपसे ऑल ओवर स्टेट रैंकिंग अगर पूछी जाती है या फिर लार्जर स्टेट में या फिर ऑल ओवर स्टेट रैंकिंग, तो वहां पर केरला आपको बताना है फर्स्ट रैंक पे है। अगर हम बात करते हैं स्मॉल स्टेट में तो वहां पर गोवा ने टॉप किया है। अगर हम बात करते हैं यूनियन टेरिटरी में तो वहां जम्मू एंड कश्मीर ने काफी अच्छा काम किया है। अब ये जो स्टेट रैंकिंग निकलते हैं यहाँ पर जो।
कमिश्नर होते हैं या फिर commissioner of the food safety जो होते हैं हर एक स्टेट के, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, फूड सेफ्टी को लेकर के, तो उनका यहाँ पर मेजर रोल आ जाता है। उसके बाद में देखो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स आता है, what was the theme for the world food safety day 2023। तो 2023 जो है उसमें अगर हम यहाँ पर देखें तो उसकी थीम क्या थी, ठीक है, उसका क्या थीम था वो आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर देखो अगर हम बात करते हैं तो पहला ऑप्शन हमारे सामने दिया गया है healthy food for a better tomorrow, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारे सामने है कि safe food for a healthy tomorrow, food standards for a better tomorrow, food standards save lives, ठीक है। तो पहला ऑप्शन हमारे सामने हेल्दी फूड और बेटर टुमारो है, safe food for a healthy tomorrow है, food standards for a better tomorrow है, या फिर ऑप्शन नंबर डी दिया गया है फूड स्टैंडर्ड सेव लाइफ्स। तो यहाँ पर देखो आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। तो ये फूड स्टैंडर्ड सेव लाइफ्स जो था ये हमारा क्या था, ये हमारा इस साल का वर्ल्ड फूड सेफ्टी जो डे सेलिब्रेट किया गया था उसका यहाँ पर ये थीम था, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ यहाँ पर ध्यान रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में दिया गया है कि this year 2023 theme is food safety save lives, ठीक है। Standards not only provided farmer and processors with guidance on the hygienic handling of food but also define the maximum level of additive, ठीक है। यहाँ पर एडिटिव को लेकर के बात करी गई थी। तो क्या होता है, एक प्रॉपर एक कॉन्फ्रेंस वगैरह होती है, एक कॉन्फ्रेंस वगैरह होती है तो वहां पर कुछ डिस्कशन वगैरह चलता है, तो वहां पर ये बताया गया। यहाँ पर मैक्सिमम लेवल ऑफ एडिटिव को लेकर के बात करी गई थी, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर कंटामिनेंट्स को लेकर के बात करी गई थी। Among other components that can be safely consumed, governments, organizations and regional और intergovernmental bodies are responsible for the setting such standards. तो ये सब चीजें कहाँ पे होती हैं, ये सब यूनाइटेड नेशन में होती हैं, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन में हम सेलिब्रेट करते हैं और ये थीम भी वहीं से हमारा दिया जाता है। तो हर एक कंट्री जो है वो इसको सेलिब्रेट करता है। तो वहां पर इन सारे इश्यूज को लेकर के बात हुआ। जब आप यूनाइटेड नेशन में जब आप जाओगे तो वहां पर सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम इंटरनेशनल लेवल पे देखें तो कोडेक्स एलिमेंटेरियस जो है, कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन जिसको बोलते हैं, तो उसका रोल सबसे ज़्यादा होता है। वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल वहां पर प्ले करता है। तो वहां पर ये फूड सेफ्टी को लेकर के बात होती है। तो वहां पर आप देखोगे डिफरेंट डिफरेंट कंट्री के जो मेंबर्स हैं वो होते हैं, कुछ इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस वहां पर हमें देखने को मिलते हैं। तो ये सब लोग मिल करके वहां पर चीजें करते हैं और इनकी पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इन सारी चीजों को कैसे इंप्लीमेंट किया जाए। तो जो भी एम हम इन सारी चीजों को इस डे को डिसाइड करते हैं, पूरा साल जो होता है उसमें हम कोशिश करते हैं कि इन सारी चीजों को इंप्लीमेंट किया जाए, ठीक है।
लिखा गया है the Codex Alimentarius Commission which celebrates its sixtieth anniversary, तो यहाँ पर इनकी साठवीं एनिवर्सरी भी सेलिब्रेट करी गई थी, is one of the body responsible for the setting international food standards and quality standards. तो आपको ऑलरेडी कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन के बारे में तीन या चार क्लासेस में मैंने बहुत अच्छे से समझाया हुआ है एप्लीकेशन पे। कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है, अगर वहां पर ये क्वेश्चन टच करेंगे तो कोडेक्स को जरूर पूछेंगे। तो इसने यहाँ पर अपनी सिक्सटीएथ एनिवर्सरी मनाई है और ये बात आपको पता होनी चाहिए इसका मेजर रोल क्या है, ठीक है। कोडेक्स के बारे में और अच्छे से जानना है तो आप क्लास में देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे सामने आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे सामने आता है कि FSSAI licence number comprises how many digit. जो FSSAI का जो लाइसेंस होता है उस पर यहाँ पर कितनी डिजिट होती हैं, ठीक है। तो आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं, पंद्रह डिजिट होती हैं, चौदह डिजिट होती हैं, तेरह होती हैं, सत्रह होती हैं, ठीक है। तो FSSAI का जो भी लाइसेंस होता है, लाइसेंस या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी होता है, आप वहां पर देखोगे टोटल जो डिजिट होती हैं वो हमारी कितनी होती है, फोर्टीन डिजिट होती है, ठीक है। तो यहाँ पर चौदह डिजिट हमें देखने को मिलती है। इसके बारे में एक थोड़ा सा प्रॉपर एक्सप्लेनेशन आप सुन लो। इसको लेकर के एक इन्फॉर्मेशन जो अवेलेबल है गूगल पे, बहुत सारी वेबसाइट्स पे अवेलेबल है, कई सारे वीडियोस भी अवेलेबल है। थोड़ा सा वहाँ पर गलत डेटा है वो मैं यहाँ पर आपको बता दूंगा, उसको आप नोट डाउन कर लेना। FSSAI यानी कि Food Safety and Standard Authority of India is responsible for the regulating and supervising the food safety and standards in India. तो उसका काम ही यही है कि फूड सेफ्टी को लेकर के स्टैंडर्ड्स वगैरह को पूरी तरीके से ध्यान रखना। FSSAI ने इशू किया है यहाँ पर एक लाइसेंस रजिस्ट्रेशन, जिसको हम चौदह डिजिट के लिए हम करते हैं। वो रजिस्ट्रेशन भी हो सकता है, वो लाइसेंस भी हो सकता है, दोनों का जो डिजिट होता है वो यहाँ पर चौदह होता है, जो भी फूड बिजनेसेस वगैरह होते हैं उनको रन करने के लिए। तो यहाँ पर देखो आपके सामने एक डेटा दिया गया है कि अगर हम इसको तोड़ते हैं, ब्रेक करते हैं, अगर इसकी कोडिंग करते हैं लाइसेंस नंबर की, तो यहाँ पर सबसे पहला जो डिजिट होता है वो आपको ये बताता है कि ये लाइसेंस है या ये रजिस्ट्रेशन है। तो आपको पता होना चाहिए हमारे सामने तीन तरीके की कैटेगरी आती है। एक तो हमारे सामने बेसिक रजिस्ट्रेशन होता है, एक हमारे सामने स्टेट लाइसेंस होता है, एक हमारे सामने सेंट्रल लाइसेंस होता है। बट मेजर अगर कैटेगरी में डिवाइड करें तो एक रजिस्ट्रेशन है, एक लाइसेंस है। तो हमें पता कैसे चलेगा किसी का ये लाइसेंस है या रजिस्ट्रेशन है, तो वो फर्स्ट डिजिट का जो नंबर होता है उसको देख करके हम पता लगा सकते हैं। तो पहला डिजिट अगर यहाँ पर देखोगे, अगर आप अगर यहाँ पर पहला डिजिट अगर जीरो वन दिया है, ठीक है, तो यानी कि मतलब वो क्या है, वो यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, वो यहाँ पर लाइसेंस की बात कर रहे हैं। अगर यहाँ पर दो दिया है, ठीक है, अगर आपको यहाँ पर टू देखने को मिलता है तो यहाँ पर क्या बात हो रही है, तो यहाँ पर हम किसकी बात करते हैं, रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, यहाँ पर हम रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एक बात ध्यान रखनी है, गूगल पे ये जो इमेज वगैरह पड़ी है यहाँ पर डेटा गलत दिया गया है। यहाँ पर लिखा गया है कि वन फॉर रजिस्ट्रेशन है, टू फॉर लाइसेंस है, बट कि वन फॉर लाइसेंस होता है, टू फॉर रजिस्ट्रेशन होता है, इस बात को ध्यान रखना। सेकंड डिजिट के जो कोड होते हैं, दो कोड होते हैं सेकंड नंबर पे, दो जो डिजिट होती हैं उनकी अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो वो ये बताते हैं कि ये किस स्टेट में रजिस्टर्ड है लाइसेंस, ठीक है। उसके बाद में आगे जब आप जाओगे तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन या फिर लाइसेंस किस ईयर मिला है वो मेंशन होता है। उसके बाद में रजिस्ट्रे रजिस्ट्रार जो होता है, जो यहाँ पर लाइसेंस वगैरह देता है, वो कोई भी फूड अथॉरिटी हो सकता है, वो डेजिग्नेटेड ऑफिसर वगैरह हो सकता है, तो उसका यहाँ पर उसके अंदर में उसकी डिटेल यहाँ पर देखने को मिलती है। लास्ट में जो है वो एक सीरियल नंबर होता है फूड बिजनेस ऑपरेटर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर चीज़ों को अगर आप समझो तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपसे क्वेश्चंस जो बन सकते हैं वो कहाँ से बन सकते हैं, जैसा कि आपको पीछे मैंने बताया वहाँ से देख लेना। एक क्वेश्चन एफएसओ में आया है, डायरेक्टली स्टेट को लेकर के पूछा जा चुका है कि जो स्टेट कोड है उसका पूछा जा चुका है, ठीक है। मतलब किसी पर पर्टिकुलर स्टेट को पूछ लेते हैं कि इस पर्टिकुलर स्टेट के लिए कोड क्या होता है। तो जैसा कि यहाँ पर चौदह डिजिट होती हैं तो यहाँ पर लाइसेंस और नंबर जो है वो सबका सब चौदह डिजिट का होता है। उसके बाद में यहाँ पर अगर हम बात करते हैं लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन का, जो मैंने आपको पहला नंबर बताया, तो वन फॉर यहाँ पर लाइसेंस है, एक यहाँ पर लाइसेंस के लिए, दो यहाँ पर किसके लिए है, रजिस्ट्रेशन के लिए है। नेक्स्ट टू डिजिट जो होते हैं वो इंडिकेट करते हैं कि स्टेट और यूनियन टेरिटरी वगैरह के बारे में, यानी कि वो किस स्टेट में है, ठीक है। अगर वहां पर देखो सेंट्रल लाइसेंस अगर इशू किया जा रहा है तो वहां पर जीरो जीरो मेंशन होगा, ठीक है। स्टेट के लिए तो अलग अलग कोड है, आंध्र प्रदेश के लिए अलग है, फिर आप देखोगे कि यहाँ पर दिल्ली के लिए अलग है, फिर आप देखोगे तमिलनाडु के लिए अलग है, बिहार यूपी के लिए अलग है। बट यहाँ पर अगर सेंट्रल लाइसेंस इशू किया जा रहा है तो उस केस में उसको हम जीरो जीरो से मेंशन करेंगे। And the numbering for the states are as follow. तो यहाँ पर स्टेट के लिए क्या नंबर्स दिए गए हैं इनको आप ध्यान देना। तो यहाँ पर एक सीक्वेंस बनाया गया है, उसके अकॉर्डिंग ये जो नंबर्स पड़े हैं ये कोई सीरियल नंबर्स नहीं है, ये एक तरीके से उन स्टेट्स का कोड है। जैसे कि नंबर वन पे है आंध्र प्रदेश है। उसी तरीके से ये क्वेश्चन हमसे पूछा जा चुका है कि तमिलनाडु के लिए क्या होता है, तो तमिलनाडु के लिए 24 होता है। वैसे ही आप देखोगे तेलंगाना के लिए 36 होता है। तो इसमें से आप अपना स्टेट वगैरह अगर चाहो तो आप सर्च कर सकते हो या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो यहाँ पर जो भी ये नंबर्स, जो भी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं वो क्या है, वो यहाँ पर स्टेट के कोड हैं, ठीक है। तो जो भी स्टेट में लाइसेंस इशू हुआ है, स्टेट लाइसेंस, उनका कोड यहाँ पर होगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया सेकंड नंबर पे जो दो डिजिट होती हैं, जैसे किसी ने यहाँ पर वेस्ट बंगाल का लाइसेंस लिया है तो उसका यहाँ पर 28 होगा। तो कोई भी फूड सेफ्टी ऑफिसर या भी किसी को जानकारी है वो देख के बता देगा ये बिजनेस किस स्टेट में रजिस्टर्ड है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट हमारे सामने आता है, ठीक है, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, आपको पता होगा। क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर आ गया है, फोस्टैक मीन्स, फोस्टैक क्या होता है? Food officer safety training and certification, food standardisation and training, या फिर food safety training and certification, या फिर नन ऑफ the above. बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट होगा। Food safety training and certification जो है वो फोस्टैक का यहाँ पर फुल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो फोस्टैक के बारे में बहुत डिटेल में हमने एक पढ़ा हुआ है, यूट्यूब पे वीडियो पढ़ा हुआ है, होता क्या है। तो फोस्टैक और food safety training and certification जो है इज अ ट्रेनिंग प्रोग्राम। पहली बात तो ये क्या है, ध्यान रहे ये है क्या, ये एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है, ठीक है।
Of the Food Safety Standard Authority of India FSSAI का इनिशिएटेड टू रेज अवेयरनेस। इसका काम क्या है? अवेयरनेस को रेज करना of the food safety standard among the food businesses. Awareness को बढ़ाना है, बट किसके बीच में? फूड बिजनेस ऑपरेटर के बीच में। तो सबसे पहली बात है फोस्टैक एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है। ट्रेनिंग प्रोग्राम है, किस तरीके का ट्रेनिंग प्रोग्राम है? यहाँ पर अवेयरनेस को बढ़ाना है, किसके बीच में? जो लोग फूड का बिजनेस करते हैं उनके लिए है। As per the provision under food FSSAI यानी कि food safety standard act 2006, all food business operator must have the trained and certified and individual in their business premises to ensure the food safety. कहने का मतलब ये है कि उनके प्रेमाइसेस में एक एक ट्रेंड पर्सन होना चाहिए जो इन सारी चीज़ों को ध्यान रख सके और प्रॉपर मैनर में फूड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम को लेकर के जो भी हाइजीन वगैरह मेंटेन हो करना होता है उसको वो इम्प्लीमेंट कर सके। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है हमारे सामने। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे सामने आता है ग्लोबल फूड सेफ्टी पार्टनरशिप और जिसको हम क्या बोलते हैं, जी एफ एस पी बोलते हैं, ऑफ FSSAI is, वो क्या है? एक पब्लिक प्राइवेट इनिशिएटिव है, या फिर वो promoting global cooperation for food safety capacity building है, या फिर work in focused on low and middle income countries है, क्या है, या फिर ऑल ऑफ द अबव है। तो यहाँ पर अगर आपने इसके बारे में सुना होगा तो फूड सेफ्टी पार्टनरशिप एक तरीके का क्या है, FSSAI का ही एक इनिशिएटिव है, या आप एक प्रोग्राम मान सकते हो जिसको जीएफएसपी भी बोलते हैं, जिसको हम ग्लोबल फूड सेफ्टी पार्टनरशिप बोलते हैं। तो यहाँ पर क्या है इसमें, तो अगर आप ये सारे ऑप्शंस समझोगे तो पब्लिक प्राइवेट इनिशिएटिव है, promoting global cooperation for the food safety capacity building, ये भी सही है। उसके बाद में work in focused on low and middle income countries, वो भी सही है। तो यहाँ पर आपके all of the above option जो है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अगर हम बात करते हैं, अगर हम यहाँ पर इस चीज़ को देखते हैं तो यहाँ पर देखो अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर इसके बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन दी गई है, थोड़ा सा आप समझ लो। जैसे कि हमने देखा जो established by a World Bank, पहली बात तो यहाँ पर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है ये किसके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया है। तो ये जो भी प्रोग्राम है global, global food safety partnership, तो इसको लेकर के अगर हम बात करें तो ये एक वर्ल्ड बैंक का इनिशिएटिव है, ठीक है। FSSAI तो है यहाँ पर इन्वॉल्व, बट ये इनिशिएटिव किसका है, इस्टेब्लिश किसने किया है इसको, तो यहाँ पर वर्ल्ड बैंक ने किया है। Is a unique public private initiative dedicated to improve the food safety safety of food in middle income and developing countries. तो जो भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको ध्यान में रखते हुए इसको यहाँ पर लाया गया है। FSSAI entered into a partnership which GFSP for cooperation in area of the food safety. Under this GFSP conducted following specific training program for FSSAI. तो इसको लेकर के इन्होंने बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम, तो क्या है कि वर्ल्ड लेवल ने किया है। अब यहाँ पर FSSAI सबसे पहले उनको अटेंड करता है, देखता है क्या है, फिर FSSAI ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करने का काम करता है, ठीक है। तो कहाँ से इसका जन्म हुआ है, ये वर्ल्ड बैंक से हुआ है। तो यहाँ पर कई सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है वो रखे गए हैं, जैसे कि यहाँ बोला गया first TOT training of trainers, training of trainers was conducted on pesticide residue and mycotoxins in food in Singapore in December 2016। तो यहाँ पर जो जो ट्रेनिंग में लोग होते हैं वो क्या होते हैं, वो बेसिकली ट्रेनर्स होते हैं। यहाँ पर जो ट्रेनर्स होते हैं उनकी ट्रेनिंग होती है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, फर्स्ट टीओटी यानी कि training of trainers was conducted, पहली बार यहाँ पर कंडक्ट किया गया था। कहाँ पे कंडक्ट हुआ था, सिंगापुर में कंडक्ट हुआ था दिसंबर में, ठीक है, 2016 में। सेकंड यहाँ पर second such training on veterinary drug residue को लेकर के, तो ये बहुत बड़े बड़े इश्यूज हो जाते हैं, जैसे पेस्टिसाइड रेसिड्यू ये भी एक इशू है, माइकोटॉक्सिन्स ये भी एक इशू है। जब ये फूड में आते हैं तो इनकी वजह से बहुत ज़्यादा हार्म हमें देखने को मिलता है, यानी कि जो पब्लिक की हेल्थ है उसको प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, उसके लिए इन सारी चीज़ों को लिमिट करना बहुत ज़रूरी है, इनका अमाउंट बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Was held in the university of University of Maryland US in April 2017 में ये हुआ था। उसके बाद में master training from TOTs are now providing training on these subject in India and help create a pool of the trained personnels. अब वो जो वहां से जो लोग आए हैं उनका काम है यहाँ पर जो मास्टर ट्रेंड हो चुके हैं उनका काम है यहाँ पर ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करना। तो जीएफएसपी जो गवर्निंग काउंसिलिंग मीटिंग है was held in the New Delhi, जो कि न्यू दिल्ली में हुई थी। कब हुई थी, फरवरी 2017 में, which led to further strengthening of FSSAI collaboration with GFSP. तो FSSAI का जो कोलैबोरेशन हुआ है उसको और मजबूत करने के लिए और आगे बढ़ाने के लिए हमारी कंट्री में इनको लेकर के मीटिंग्स वगैरह करी गई, ठीक है। तो ये किसका इनिशिएटिव है ये बात आप ध्यान रखना, इसको मत भूलना, ठीक है। और यहाँ पर क्या दिया गया है कि जीएस जीएफएसपी जो है regional counselling meeting held in New Delhi during 2017 was a high level dialogue on the building trust and capacity building for safe food in Asia. It uh, it reviewed emerging challenges and the opportunities for the improving the food safety management in South Asian region. तो सोचो इस लेवल पे तक इसको किया जा रहा है कि जिससे हम एशिया में तक फूड सेफ्टी के लेवल को मेंटेन कर सकें। तो ये जो भी एशिया के जो भी कंट्रीज वगैरह होते हैं वो यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं, जो भी इसमें इन्वॉल्व होते हैं। After the dialogue the Delhi Declaration had been issued by the GFSP, which focused on the improving food safety in Asia through collaboration and explicitly cover the scope of the works that may be taken up under the aegis of GFSP. तो आपको बस यहाँ पर इस चीज़ को समझना है कि हमारी कंट्री में भी इसको लेकर के चीज़ें होती हैं, फिर हमें रिपोर्ट करना होता है, किसको, वर्ल्ड बैंक को रिपोर्ट करना होता है, जो भी ये प्रोग्राम है इसकी पूरी रिपोर्ट्स वगैरह करनी होती है, देनी होती है और बताना होता है हम किस लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे क्या-क्या काम हम कर रहे हैं। तो GFSP is also supporting FSSAI in setting up an international training centre in Mumbai. तो यहाँ पर जो जीएफएसपी है वो यहाँ पर क्या कर रहा है, वो सपोर्ट कर रहा है FSSAI को एक इंटरनेशनल ट्रेनिंग सेंटर मुंबई में बनाने के लिए। लगभग यहाँ पर देखो लगभग चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं, तो उसको लेकर के भी यहाँ पर ये सपोर्ट कर रहा है। तो एक जिसकी हम बात करें जीएफएसपी, ये कई तरीके से हमारे FSSAI से रिलेटेड है और हमारे फूड सेफ्टी से रिलेटेड है। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, ठीक है। उसके बाद में देखो हमारे सामने क्वेश्चन नंबर टेन है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है कि the food safety connect is the online portal of FSSAI। तो फूड सेफ्टी कनेक्ट क्या है, क्या ऑनलाइन पोर्टल ऑफ FSSAI है, बट ये किसके लिए ये पूछ रहा है, स्टैंडर्ड्स ऑफ फूड्स के लिए है या फिर act and rules of food safety के लिए है, कंज्यूमर्स ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म के लिए है, या फिर यहाँ पर इंफॉर्मेशन ऑन अनसेफ और इसके साथ ही साथ सब स्टैंडर्ड्स फूड्स के लिए, ठीक है। तो ये हो सकता है थोड़ा सा आपके लिए नया हो। तो जो फूड सेफ्टी कनेक्ट है वो किस लिए है, फूड सेफ्टी कनेक्ट जो है वो इस वजह से है कि कंज्यूमर्स ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म है कि अगर आपको कोई शिकायत वगैरह कुछ करनी है तो आप इस, इस पोर्टल का यूज करके आप अपनी शिकायत वहां पर दर्ज कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्या है कि this portal has been developed to enable consumers to lodge a complain, lodge a complain, ठीक है। क्या है, आप अपनी शिकायत यहां पर दर्ज कर सकते हो regarding any issue with the packaged food, food premises, online aggregators, food delivery platform for taking an appropriate action against such complaints and the provided timely resolution. तो सपोज दैट कि फूड का कोई भी बिजनेस है, आप मार्केट से कुछ भी परचेज करते हो, सपोज दैट आप ब्रेड परचेज करते हो, जैसे एक लोग का आया था कि उन्होंने ब्रेड परचेज किया था, तो कैसे कहाँ पर कंप्लेन कर सकते हैं कि जो ब्रेड था वो काफ़ी पुराना था। तो ऐसी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं कि कभी होता है कि पैकेज मटेरियल उसकी सेल्फ लाइफ खत्म हो चुकी है, उसके बाद हमें सेल कर दिया जाता है और हम देखते भी नहीं, हम खा लेते हैं। तो बहुत जो लोग समझदार होते हैं वो इस चीज़ को देखते हैं, समझते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको इन सारे इश्यूज को लेकर के किसी भी तरीके का फूड को लेकर के अगर इशू है तो एज अ कंज्यूमर हमको और आपको अगर अपनी कंप्लेन रजिस्टर करनी है तो डायरेक्टली आप ये नहीं कहोगे कि अपने एरिया में एफएसओ और इनके पास में जाएं। तो ये एक प्रॉपर यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी रहती है, ठीक है। जब ऑनलाइन पोर्टल पे हम जाते हैं तो वहाँ पर एक दबाव बनता है, एक ट्रांसपेरेंसी रहती है, इस बात का ये फायदा होता है क्योंकि वहाँ पर सबकी नज़र में ये चीज़ें होती हैं। तो आप यहाँ पर इसका यूज़ कर सकते हो फूड सेफ्टी कनेक्ट का, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ यहाँ पर समझ में आई।
लास्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हम नहीं कराएंगे, आपके लिए है। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है कि IFS quick access is a system developed by, किसने डेवलप किया है? FSSAI ने, WHO ने, FAO ने या फिर UNO ने। अब इसके बारे में और डिटेल में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि आपको दिया गया क्वेश्चन आप करना, हम नेक्स्ट क्लास में इसको और अच्छे से डिटेल में समझेंगे। इस क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर आप नोट डाउन कर सकते हो, जो भी आपको सही लगे, ठीक है। तो I hope आज की क्लास जो है वो आपको समझ में आई होगी। कितना कुछ आपको सीखने को मिल रहा है जरूर कमेंट करके बताना, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है, हमें लगता है कि हाँ और इतने ज़्यादा लोग देख रहे हैं, उनके कमेंट्स से हमें पता चलता है कि हाँ हमें और करना चाहिए। तो ये सब क्लासेस और चीज़ों को देखने में देखो आप लाइसेंस को लेकर के एक चीज़ था, एक गलत था, तो पूरा सर्च करना पड़ता है, फिर हमें ऑथेंटिक सोर्स देखने पड़ते हैं। हालांकि इसके लिए हमें वेरीफाई भी करना पड़ता है, कभी कभी मार्केट में जो लाइसेंस नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, उनको चेक करते हैं, तब जाके क्लियर चीज़ें होती हैं, तब जाके आपके सामने कोई डेटा आता है। तो बहुत बार प्रूफ रीडिंग और सारी चीज़ें करने के बाद हम कोशिश करते हैं, उसके बाद भी यार अगर कोई गलती हो जाती है तो उसके लिए नहीं कर सकते। बाकी हमारी कोशिश पूरी रहती है कि हम आपको एक ऑथेंटिक चीज़ और एक authentic information exam point of view से तो आपके लिए रिलेवेंट हुई, साथ ही साथ अगर इन चीज़ों को आप समझो पढ़ो तो हमेशा ये आपको याद रहे कि हाँ हमने कहीं से पढ़ा था, कहीं से समझा था, कहीं से सुना था। I hope आपको क्लासेस समझ में आ रही होंगी। अगर आ रही हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो, बीच में तो हम कहीं बोलते भी नहीं है जिससे आपकी क्लास ना डिस्टर्ब हो, ठीक है। बीच में ये सब चीज़ें हाय हेलो जो लाइव में चलता है या फिर कोर्सेज के बारे में बताना या फिर बहुत सारी चीज़ें बताना, वो सब हम नहीं करते हैं, जिससे आपका एक कंटिन्यूटी मेंटेन रहे। लास्ट में आके आपसे बोलते हैं अगर कुछ इन्फॉर्मेशन और चीज़ें मिलती हैं आपको तो चैनल को आप सब्सक्राइब करो, जिससे आप अपडेट रहो। कुछ भी इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं, FSSAI को लेकर के चीज़ें कुछ आती हैं, तो फूड सेफ्टी को लेकर के कुछ चीज़ें आती हैं, तो आप अपडेट रहो और आप इन्फॉर्मेशन प्रॉपर तरीके से पा सको, ठीक है। तब तक के लिए thank you, have a nice day, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।